उत्तर प्रदेश के राजुनितिक मैदान में चुनावी माहौल गर्माया हुआ है चुनावी मैदान में उतर कर प्रचार अभियान को तेज किया जा रहा है बचे दो चरनों के चुनाव में गट बंदन और दल के अपने उम्मीदवारों को जिताने की कोशिश लगातार जारी है इस इक्रम में राहुल गांदी ने भारते जनता पार्टी की प्रभावी राशन योजना पर बड़ी घोशना की है भाजपा के पांच किलो मुफ्त अनाज योजना को लेकर उन्होंने इसे दस किलोग्राम करने की घोशना की अब इस पर बहुजन समाज पार्टी के युवा नेता अकाश शानन का करारा हमला सामनी आया आकाश शानन ने राहुल गांदी को जनता को गुलाम समझने की बात कही दरसल मायवती ने आकाश शानन को अपना उत्राधिकारी घोश्चित किया था पार्टी में उन्हें नैशनल को और्डिनेटर पर दिया गया था लिकिन पिछले दिनों उनके बयानों के बाद मायवती ने उन्हें आप परिपक वो बताते हुए कहा कि पार्टे के तमाम पदो और उत्राधिकार वापस किये जाने की आकाश आनन ने राहूल गांदी के बयान पर करारा हमला बोला, उन्होंने कांगर्स राहूल गांदी पर निशारा साथे वे कहा कि ये तब भी जनता को गुलाम समझते थे, ये आज भी सब को गुलाम समझते हैं एक पांच किलो राशन देकर धाई लाग की नौकरी खा गया, दूसरा दस किलो राशन का लालज देकर वोट खाना चाहता है उन्होंने वोटरों से कहा कि साबधान रहीएगा, मायवती के पद छीने जाने के बाद से आकाश अनन्द अब राशन देक तोर पर हमलावर होते वे नजर आ रहे है राउल गांदी ने कहा कि भोजन का अधिकार, कांगर्स पार्टी और यूपिय की सरकार लेकर आई हम आपको बीजेपी से दोगना अनाज देंगे और वो पांच किलो देते हैं, हम दस किलो देंगे राउल गांदी की सिब्यान पर आकाश अनन्द ने हमलावर रूख अपनाया है इससे पहले बीजेपी पर भी वो अनाज योजना के जरीए गरीबों को गलाम बनाने की बात कर चुके हैं